Meri fasal Mera byora इस status वाले किसानों का क्या समाधान है। नमस्कार किसान भाई, किसान भाई, मेरा नाम है प्रीतम Pyare और आप देख रहे हैं Pyare with PC YouTube channel. तो चलिए किसान भाई वीडियो को शुरू करते हैं और आपको देते हैं पूरी जानकारी। किसान भाइयों, मेरे पास अब जो ज़्यादा कमेंट आती हैं वो इस status वाले किसानों की ही आती हैं जिन किसानों का no status दिखा रहा है, यानी उनका न तो अभी बैंक अकाउंट वेरीफाई किया गया है और न ही रिजेक्ट किया गया है। उन किसानों की जो मेरे पास ज़्यादा कमेंट आती हैं, इनका जो बैंक अकाउंट है वो लगभग अभी तक इसलिए वेरीफाई नहीं किया गया है क्योंकि या तो इनके बैंक अकाउंट में इन्होंने जॉइंट अकाउंट दिया है या फिर कोई ऐसा बैंक अकाउंट है जिसके साथ आधार कार्ड लिंक नहीं है, या फिर नाम में कोई गलती है, या फिर किसी दूसरे व्यक्ति का इन्होंने बैंक अकाउंट डाल दिया है। किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं, अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो वेरीफाई भी हो सकता है, ये नहीं है कि आपका बैंक अकाउंट प्रॉपरली ही रिजेक्ट किया जाएगा। लेकिन अगर आपका किसी दूसरे व्यक्ति का बैंक अकाउंट है तो भी 90% चांस है कि आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई हो जाए। अब आपको ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है। लगभग इसी सोमवार को यानी 8 तारीख से आपका जो बैंक अकाउंट है लगभग वेरीफाई होना या रिजेक्ट होना शुरू हो जाएगा। यानी ये जो नो, no status आपको दिखा रहा है, इस समस्या का लगभग सोमवार से समाधान होना स्टार्ट हो जाएगा। और जिन किसानों के अभी पैसे बचे हुए हैं लगभग उन किसानों के पैसे उस दिन लगभग सभी के पैसे आ जाएंगे, वरना अगले दिन यानी 9 तारीख तक किसानों के पैसे सभी के उनके बैंक अकाउंट में आ जाएंगे। इसलिए किसानों को घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि किसानों की कमेंट आती हैं कि भाई आप बहुत दिन से कह रहे हैं कि पैसे आएंगे, लेकिन हमारे पैसे तो अभी तक नहीं आए हैं। किसान भाइयों, मैं उन किसान भाइयों को बताना चाहता हूं कि पैसे बहुत से किसानों के आ चुके हैं। लगभग 90% जो किसान हैं उनकी पेमेंट आ चुकी हैं। 5% उनमें से अब ऐसे किसान बचे हुए हैं जिनका बैंक अकाउंट तो ठीक है लेकिन पैसे नहीं आए हैं। लेकिन 5% ऐसे किसान हैं जिनका बैंक अकाउंट गलत है या वेरीफाई अभी तक नहीं हुआ है, उनका जो पैसा है वो थोड़ा लेट हो सकता है, लेकिन जिनका सब कुछ ठीक है उनके पैसे एक दो दिन के अंदर अंदर आ जाएंगे। एक समस्या जो बैंक अकाउंट चेंज कर दिया है अब वो चेंजड दिखा रहा है, तो उन किसानों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, उनके पैसे जल्द से जल्द लगभग 3-4 दिन के अंदर अंदर आ जाएंगे। उन्हों, उनको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप अब उस status को न देखें, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। उस status को आप देख देख कर चिंता न करें कि वेरीफाई कब होगा, वेरीफाई कब होगा, इसकी चिंता आप छोड़ दें।
किसान भाइयों, इस status का समाधान भी लगभग सोमवार से हो जाएगा, आपको पता चल गया है, क्योंकि इसका समाधान जब आप, अगर आपका बैंक अकाउंट गलत है या आपने किसी और का बैंक अकाउंट या जॉइंट अकाउंट दे दिया है, तो अब आप अगर चाहते हैं कि मैं बदलना चाहता हूं और जब आप बदलने जाते हैं तो वहां पर लिखा हुआ आता है कि आप अपना बैंक वितरण नहीं बदल सकते। इसका कारण है किसान भाइयों, जो आपका बैंक अकाउंट है वो अगर वेरीफाई हो जाता तो आपको लिखा हुआ मिलता your bank account is already verified with same name. लेकिन अभी जो आपका बैंक अकाउंट है वो तो न वेरीफाई हुआ है और न रिजेक्ट हुआ है। अगर रिजेक्ट हो जाता तो आपका जो बैंक अकाउंट है, आप जब मोबाइल नंबर डाल के सबमिट करते तो जो आपका ओटीपी है उस मोबाइल नंबर पर चला जाता और उस समय आप अपनी बैंक डिटेल बदल सकते थे। लेकिन किसान भाइयों, अभी जो न तो आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई हुआ है और न रिजेक्ट हुआ है, इसलिए न तो वह वेरीफाई बता रहा है और वह कह रहा है कि आप अपना बैंक वितरण नहीं बदल सकते क्योंकि वो अभी रिजेक्ट भी नहीं हुआ है। तो आपको घबराना नहीं है, आप एक दो दिन लगभग सोमवार और मंगलवार को जो ये status है वो समाप्त हो जाएगा और आपका जो या तो आपका बैंक अकाउंट पास ही कर दिया जाएगा अगर हो सकेगा तो, लेकिन अगर आपका बैंक अकाउंट गलत होगा तो वह रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उस समय आप अपना बैंक वितरण बदल सकते हैं। आपको घबराना नहीं है, पैसे ज़रूर आएंगे। हो सकता है कि आपके पैसे 10 दिन लेट हो जाएं या 5 दिन लेट हो जाएं, लेकिन जब आप अपना बैंक वितरण बदलेंगे तो अब वह जल्द से जल्द वेरीफाई होकर आपके पैसे आएंगे। क्योंकि किसान भाइयों, अब बहुत ही कम किसान भाई बचे हुए हैं जिनके पैसे नहीं आए हैं। जब तक आप अपना बैंक अकाउंट अपडेट करेंगे, जिनका पैसा आना है उन सभी का पैसा आ चुका होगा और केवल जिनका गलत है उन ही किसान भाइयों के पैसे बचे होंगे। जिसलिए इसलिए जो पैसे हैं वह डालने के लिए जो बैंक अकाउंट हैं उनको ऑपरेटर जल्द से जल्द वेरीफाई कर देंगे। इसके बाद जो आपके पैसे हैं वो जल्द से जल्द डाल दिए जाएंगे। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि किसान भाइयों के मन में ज़्यादा सवाल यह रहता है कि हमारा अगर बैंक अकाउंट ठीक नहीं हुआ तो हम क्या करेंगे। तो आपको चिंता नहीं करनी है, आपका बैंक अकाउंट सही भी होगा और आपके पैसे भी आएंगे। आपके पैसे बीच में कहीं भी नहीं फंसेंगे किसान भाइयों। अगर आपका बाजरा जो पास है तो आपके प्रति क्विंटल 600 रुपये आपके बैंक अकाउंट में ज़रूर ट्रांसफ़र किए जाएंगे, चाहे हालात कुछ भी हों।
किसान भाइयों, कुछ किसान भाइयों की कमेंट आ रही थी कि भाई अभी पैसे क्यों नहीं आ रहे हैं। तो किसान भाइयों, इससे संबंधित तो आपको भी पता है कि bajre ke paise अभी क्यों नहीं आ रहे हैं। किसान भाइयों, कारण यह है कि अभी छुट्टियां चल रही हैं दिवाली के कारण, जिसके कारण पैसे अभी नहीं आ रहे हैं। अगर छुट्टियां होंगी तो पैसे आएंगे कहाँ से, ये तो आप खुद भी समझ सकते हैं कि अभी सभी डिपार्टमेंटों की छुट्टी है, सरकारी छुट्टियां हैं, जिसके कारण आपके पैसे अभी नहीं आ पा रहे हैं। लेकिन आप चिंता नहीं करें, जल्द से जल्द लगभग तीन चार दिन के अंदर सभी किसानों के पैसे आ जाएंगे। और लगभग सभी डिस्ट्रिक्टों में नब्बे परसेंट किसानों के जो पैसे हैं वो ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं, जैसे झज्जर, भिवानी, दादरी और किसान भाइयों महेंद्रगढ़, नूह, पलवल, मेवात, इस प्रकार सभी डिस्ट्रिक्टों में जो पैसे हैं वो भेजने शुरू कर दिए थे और लगभग नब्बे परसेंट किसानों के जो पैसे आ गए हैं। कुछ किसान बचे हुए हैं, उनके पैसे भी जल्द से जल्द आ जाएंगे। किसान भाइयों, कुछ किसान भाइयों की समस्या आ रही थी कि उनका बाजरा तो पास है लेकिन वह ई खरीद की साइट पर दिखाई नहीं दे रहा है। तो किसान भाइयों, जो आपके पैसे हैं वो कितने बाजरे के आएंगे, यह सवाल है। किसान भाइयों, जितना आपकी ई खरीद की साइट पर बाजरा है उसके तो आपके पैसे ज़रूर आएंगे, लेकिन फालतू का बताया नहीं जा सकता कि पैसे आएंगे या नहीं। मेरे जो सुझाव है, मेरे हिसाब से किसान भाइयों, जो Meri fasal Mera byora से इसका कोई संबंध नहीं है। जितना आपका बाजरा ई खरीद की साइट पर शो होगा उसके आपके पैसे आएंगे। और अभी यह समाधान हो सकता है या नहीं, ई खरीद की साइट पर जो आपका बाजरा पास हो सकता है या नहीं, किसान भाइयों इसका अभी कोई भी समाधान दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन आप एक बार ई खरीद की साइट पर जाकर किसान भाइयों, आप एक बार ई खरीद Haryana के कस्टमर केयर या टोल फ्री नंबर से आप कांटेक्ट करके पता कर सकते हैं कि आपकी कोई मदद हो सकती है या नहीं। क्योंकि किसान भाइयों, इस यह जो समस्या बहुत से किसान भाइयों को आ रही है और उन्हें दिक्कत आ रही है कि उनका बाजरा ज़्यादा पास है लेकिन वो कम दिखाई दे रहा है। तो किसान भाइयों, पैसे तो आपके उसी के आएंगे जो आपकी ई खरीद की साइट पर दिखा रहा है उतने क्विंटल की। किसान भाइयों, लेकिन एक और दिक्कत इसके अंदर है, अगर आपने कोई और फसल बोई थी, जैसे आपने रुई बोई थी और आपने वहाँ पर रुई भर दी है, लेकिन या तो पटवारी की मदद गलती से या फिर आपकी जो ऑपरेटर हैं उनकी गलती से वहाँ पर बाजरा पास कर दिया है, या फिर आपने बाजरा बोया था लेकिन वहाँ पर रुई भरी थी और अब वहाँ पर बाजरा पास हो गया है तो वो आपकी ई खरीद की साइट पर नहीं दिखाई देगा। यह इस बार अपडेट हो गया है। अगर आपकी यह समस्या है तो इसका कोई भी समाधान नहीं है, क्योंकि आपने फसल भरी थी लेकिन वो अलग फसल पास होने के कारण वो आपकी ऐड नहीं होगी, या फिर आपकी बाजरा पास है और लेकिन आपने वहाँ पर दूसरी फसल बोई थी तो भी वहाँ पर वो ऐड नहीं होगी, क्योंकि अब वह फसल चेंज हो गई है या चेंज होने वाली फसल भी वहाँ पर शो नहीं होती है। किसान भाइयों, अगर आपको और भी कोई समस्या है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं और जो मैं कमेंट में आंसर देता हूं उससे अगर आपको कोई दिक्कत आती है आपको समझने में तो आप मुझे बता सकते हैं कि आपको कोई दिक्कत आती है तो मैं उसमें कुछ सुधार भी कर लूँगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो धन्यवाद किसान भाइयों, अगर आपको Meri fasal Mera byora या ई खरीद Haryana से संबंधित या बाजरे की फसल से संबंधित कोई भी समस्या है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा और आपकी पूरी सहायता करूंगा। तो धन्यवाद किसान भाइयों, जय हिंद, जय भारत, जय Haryana, जय जवान, जय किसान।